अस्सलाम वालेकुम वीवर्स, कैसे हैं आप सब? तो आज हम यहाँ पर देखेंगे कि तुलसी की पत्तियों को कैसे कैसे सुखाएं और इसे कैसे स्टोर करें।
हाँ सोहेल किसको रुला रहा रे?
तो मेरे पास यहाँ पर तुलसी का पौधा है, बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें पत्तियाँ लगी हुई हैं। तो मैं इसको हाथों से इस तरीके से तोड़ लूँगी, एक एक पत्ती इस तरीके से तोड़ कर निकाल लूँगी और इसे सुखा कर हम रखेंगे ताकि हम इसे चाय में यूज़ कर सकें। तो ये देखिए मेरे पास बैग है, वेजिटेबल बैग, इसमें मैंने तुलसी की पत्तियों को डाल दिया था और इसको अच्छी तरीके से धो लिया था। बैग के साथ में ही सारा पानी निकल गया है। तो इस इस तरह से पत्तियों को फैला लें अच्छी तरीके से बैग में और इसे धूप में रखकर दो से तीन दिन तक के लिए इसको सुखाएंगे ताकि अच्छी तरीके से क्रिस्पी होने तक सूख जाए। तो उसके बाद हम इसे स्टोर करेंगे। तो ये देखिए धूप में हमने इसको रख दिया इस तरीके से और दो से तीन दिन के लिए इसको सूखने देंगे। तो ये देखिए हमारी तुलसी की पत्तियां जो हैं अच्छी तरीके से सूख चुकी हैं और इसमें अभी भी जो है खुशबू आ रही है। तो इसे आप सर्दियों के मौसम में या फिर बारिश के मौसम में जब इम्यूनिटी कमज़ोर हो, आपको सर्दी या खांसी हुई हो तो इसकी चाय बनाकर ज़रूर पिएँ और इसे अभी गर्मियों के मौसम में इसे सुखा लें और इसे स्टोर करके रख लें। तो ये देखिए मैं इसे एक एयरटाइट कंटेनर में इसे स्टोर करके रख दूँगी। तो अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो, ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं ये वीडियो आपको कैसी लगी।